Welcome back to Jiva health show. और आज हम बात कर रहे हैं खाने के बारे में। और आज का हमारा गुरु मंत्र क्या है? खाना अमृत भी है और वेरी गुड। तो अब आता है हमारा अगला सेगमेंट जिसका नाम है जीवा की पाठशाला। खाना हमें किस प्रकार से जो है जीवन भी देता है और वही खाना मृत्यु का कारण भी बन जाता है। तो सबसे पहली चीज़ आयुर्वेद में ये है कि आपको अपनी प्रकृति के अनुसार खाना खाना चाहिए। कुछ लोग वात प्रकृति के होते हैं, कुछ लोग पित्त प्रकृति के होते हैं, कुछ लोग कफ प्रकृति के होते हैं। सबकी डाइजेस्टिव पावर अलग अलग है। जो कफ वाले लोग हैं उनकी अग्नि मंद होती है, वो अधिक मात्रा में भोजन नहीं खा सकते क्योंकि उनकी अग्नि मंद है। पित्त वाले खा सकते हैं, जिनके अंदर पित्त अधिक है वो ज़्यादा भी खा लेते हैं थोड़ा सा, क्योंकि पचा लेते हैं। और वात वालों की जो अग्नि है उसको आयुर्वेद में कहा है विषम अग्नि। वात की विषम अग्नि है यानी कि एरेटिक है, इरेगुलर। वात वाले लोग जो होते हैं कभी कहेंगे जी कभी कभी भूख लग जाती है, कभी भूख ही नहीं लगती। इसको पहचानना है आपको, अपनी प्रकृति जाननी है और अपनी प्रकृति के अनुसार ही आपको भोजन चुनना है। अगर आप वात प्रकृति के हैं तो जो वात के लक्षणों वाली जो चीज़ें हैं, वात के गुण वाली जो चीज़ें हैं, यानी कि बहुत ठंडी चीज़ें नहीं खाएं, बहुत ज़्यादा रूखी सूखी चीज़ें ना खाएं, बहुत ज़्यादा लाइट जैसे कि पॉपकॉर्न्स, चिप्स, पापड़ ये ना खाएं। ये आपके लिए विष का काम कर सकता है, ये आपको रोग पैदा कर सकता है। और अगर आप पित्त प्रकृति के हैं तो बहुत तीखा गर्म चीज़ों को आप सेवन ना करें, क्योंकि अगर आप ज़्यादा गर्म खाएंगे तो वो पित्त को बढ़ा करके अनेक प्रकार के रोग आपके शरीर में पैदा करेगा। तो आपको क्या, चाय, कॉफ़ी, लाल मिर्ची, अचार, खटाई, ये जो भी गर्म तासीर वाली चीज़ें बिल्कुल नहीं खानी है। और कफ वाले लोगों के लिए खाने की चॉइस बड़ी कम है, क्योंकि कफ ऑलरेडी भारी भरकम है, अग्नि मंद है। लाइट खाना चाहिए, हल्का। खिचड़ी बहुत अच्छी है, फ्रूट्स खा सकते हैं, फ्रूट्स में भी केला ज़्यादा ना खाएं, मीठी चीज़ें जो है बहुत ज़्यादा ना खाएं, मिठाई ना खाएं, मिल्क प्रोडक्ट्स ना खाएं, हल्का खाना, चपाती खा सकते हैं, हरी सब्जियां खा सकते हैं। तो इस प्रकार से आपको अपनी प्रकृति के अनुसार खाना चाहिए। तो यही है आज की हमारी जीवा की पाठशाला। हमें उम्मीद है कि आप इन चीज़ों को फॉलो करके अपने आप को भोजन को, अपने भोजन को अमृत बनाएंगे।
तो आप लोगों को समझ आया? किसी का कोई प्रश्न?
यस सर
जी, क्या नाम है आपका?
नमस्ते सर, मेरा नाम धीरेन्द्र पंडित है सर।
धीरेन्द्र पंडित जी, बताइए क्या पूछना चाहते हैं?
जी सर, मैं पूछना चाहता था, मैं अभी बीपीओ में काम करता हूँ।
बीपीओ में?
यस सर सर ये फिक्स नहीं होता है, कोई भी कभी भी टाइमिंग चेंज हो जाता है, कभी मॉर्निंग हो जाता है, कभी नाइट हो जाता है, तो इसकी वजह से मैं टाइम पे खाना नहीं खा पाता हूँ, पॉसिबल ही नहीं हो पाता है अभी टाइम पे।
अच्छा, नाइट शिफ्ट में काम करते हैं या दिन? अच्छा, हम्म हम्म जी, अच्छा, हम्म
हाँ, तो उसकी वजह से मुझे वीकनेस आने लग गया है शरीर में, तो उसके लिए मैं बरोबर फील नहीं कर पा रहा हूँ, तो उसके लिए मैं क्या कर सकता हूँ सर?
हम्म जी। आयुर्वेद का एक मूल मंत्र है कि आपको ये समझना है कि आपके शरीर में किस दोष का प्रकोप हुआ है। वात का प्रकोप है तो वात के विपरीत वाले आप भोजन करेंगे, वात के विपरीत वाली आपको जो है एक्टिविटीज़ करनी पड़ेंगी। मुख्य रूप से जब हम इर्रेगुलर हो जाते हैं, शिफ्ट में काम करने का मतलब कोई रेगुलरिटी नहीं है, कभी कोई सी शिफ्ट है, कभी खाना कब खा रहे हैं, कभी लंच कब हो रहा है, तो ये है वात का लक्षण, इर्रेगुलरिटी। तो आपके लिए मैं बहुत सिंपल सी चीज़ बताता हूँ कि जब भी आप अपने जॉब से वापस आते हैं घर पर, आपको तीन काम करने हैं। सबसे पहले जो है घर पर आकर के गुनगुना पानी पिएं, गर्म पानी पिएं। दूसरा जो है पाँच मिनट शवासन करें। शवासन जानते हैं, ऐसे लेट करके बिल्कुल रिलैक्स पाँच से सात मिनट शवासन करें। और उसके बाद थोड़ा सा तेल लें, सिर में लगाएं, बॉडी में तेल लगा करके, तिल का तेल लेना है, तिल का तेल लेके हल्का गर्म करके उससे मसाज करनी है और उसके बाद स्नान करना है। अगर सर्दी का टाइम है तो गुनगुना पानी, ठंडे पानी से नहीं चाहिए, क्योंकि वात जो है वो शीत उसका गुण है। तो कोशिश करें गुनगुना पानी अगर हो, बहुत गर्मी है तो फिर आपको नॉर्मल टेम्परेचर। तो ये तीन चीज़ें अगर आप करेंगे रोज़, कब करेंगे? जॉब से आने के बाद। देखिए हमने तेल की बात की है, तेल की मालिश की बात की, आप इधर आइए, आपको एक बढ़िया चीज़ देते हैं हम। आपको मैं देता हूँ जीवा का एक बहुत बढ़िया हमारा मसाज का ऑयल है, ये मैं ज़रा आपको अंदर है, इसमें मसाज का ऑयल है, ठीक है, इसको लगाइए और उसके साथ क्या करना है, शवासन, और उसके बाद स्नान करना है और गर्म पानी पीना है। जब ऑफिस में भी रहते हैं जॉब पर, नो चाय, no coffee, no cold drink, only गर्म पानी। आपको ज़िंदगी में कभी कमजोरी नहीं आएगी, ठीक है। Thank you very much. आपको भी अगर ऐसी समस्या है आप भी कर सकते हैं। ऑफ कोर्स अगर कोई और प्रॉब्लम है आपके पास तो आपके साथ है हमारा सेहत का नंबर zero one two nine वेरी गुड।
सेहत का number zero one two nine four zero four zero four zero four. आप प्रोग्राम के दौरान या बाद में कभी भी अपनी किसी भी समस्या के बारे में अधिक जानकारी के लिए इस नंबर पर फोन करके Jiva Ayurveda के डॉक्टर्स की टीम से बात कर सकते हैं। याद रखिए, सेहत का नंबर है जीरो वन टू नाइन चालीस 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 चार।
आपको कुछ भी प्रश्न पूछना है आपके स्वास्थ्य से रिलेटेड, आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं। और अभी देखिए हम कॉल की बात कर रहे हैं तो कॉल हमारा लग गया है, किसी का हम फ़ोन लगाए, हम फ़ोन लेते हैं। नमस्कार
नमस्कार।
जी, नमस्कार, Jiva Health Show में आपका बहुत बहुत स्वागत है। क्या नाम है आपका?
जी हरिओम मिश्रा नाम।
हरिओम मिश्रा जी, कहाँ से बोल रहे हैं?
मैं चित्रकूट से बोल रहा हूँ।
क्या समस्या है आपकी, बताइए।
सर जी पेट से संबंधित समस्याएं हर समय बनी रहती हैं।
अच्छा अच्छा, क्या होता है पेट में?
तो मैंने अभी दो तीन दिन पहले हेल्थ चेकअप करवाया था पूरा अपना।
अच्छा,
तो उसमें हमको पीलिया बताया गया और कोलाइटिस बढ़ा हुआ है और लीवर फैटी है और हीमोग्लोबिन कम है हमारा आठ कर बताया।
कोलेस्ट्रॉल, अच्छा अच्छा, अरे ये तो सब सब काफ़ी चीज़ें गड़बड़ हो गई आपकी, हैं?
जी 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 जी।
लेकिन आपको घबराना नहीं है। देखिए आपने काफ़ी चीज़ें बताई, आपका फैटी लीवर हो गया है, हीमोग्लोबिन कम हो गया है, कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया है, पेट की गड़बड़ हो गई है। अब आयुर्वेद का देखिए, आयुर्वेद ऐसा जो है सिंपल और सरल हमारा विज्ञान है। ये तमाम चीज़ें आप बोल रहे हैं, ये मुझे एक ही तरफ जो है ले जा रही हैं। संकेत जो है हमारी सुई एक तरफ जा रही है कि आपका जो है पाचन गड़बड़ है, और पाचन जब गड़बड़ होगा तो खून भी कम बनेगा, कमजोरी भी रहेगी, मसल्स भी आपकी कमज़ोर होंगी, और उसके साथ साथ जो है आपको ये तमाम प्रॉब्लम्स जो आप बता रहे हैं, कोलेस्ट्रॉल, कोलेस्ट्रॉल क्या होता है?
जी।
आम।
जी जी।
आप जानते हैं, हम अपने शो में बताते हैं कि अगर भोजन पूर्ण रूप से नहीं पचेगा तो एक चिकना पदार्थ बनता है, वही चिकना पदार्थ ब्लड में जाके मिक्स होगा तो ट्राइग्लिसराइड्स, कोलेस्ट्रॉल, दुनिया भर की जो प्रॉब्लम्स हैं वो आपको रिपोर्ट में आ जाती हैं। तो आपको केवल एक सिंपल सा चीज़ करना है कि अपने पेट को ठीक करना है।
जी जी।
पाचन को ठीक करने के लिए सबसे पहले भोजन व्यवस्थित आपको करना है, यानी कि खाना जो खाएंगे उसमें गरिष्ठ भोजन नहीं खाएंगे आप, मिठाई नहीं खानी है, कोई भी जो है ऐसी चीज़ें तली हुई, बहुत ज़्यादा ऑयल जिसमें होता है वो नहीं खाना है, और इसके साथ साथ मैदे से बनी चीज़ें। और चाय पीते हैं क्या आप?
नहीं चाय नहीं पीता मैं।
बहुत अच्छी बात है, बड़ी खुशी की बात है, चाय आप नहीं पीते हैं, लेकिन चाय की जगह जो है आपको एक मैं एक बताता हूँ कि आपको धनिया और सौंफ दो चीज़ें, इनको पानी में उबालना है। धनिया और सौंफ को पानी में उबाल करके और खाने के साथ एक गिलास में इसको धीरा घूट घूट करके इसको पीते रहिए धीरे धीरे।
जी जी। जी जी।
समझ आ गया?
जी जी जी।
ठीक है, उसके लिए आपको कुछ आयुर्वेदिक औषधियाँ लेनी चाहिए। अगर चित्रकूट में आपके कोई अच्छे वैद्य हैं उनसे आप मिल सकते हैं, नहीं तो आपके पास हमारा सेहत का नंबर है, उसको कौन फ़ोन करके हमारे डॉक्टर से भी बातचीत कर सकते हैं। Jiva Health Show में कॉल करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
जी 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 डॉक्टर साहब नमस्कार।
Thank you. तो देखिए दोस्तों, जिस प्रकार से हमारे इस कॉलर की प्रॉब्लम है, पेट की प्रॉब्लम है, और इसी प्रकार से आज हम इस विषय पर जो बात कर रहे हैं, खाना हमारा अमृत भी है और विष भी है। तो यहाँ रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए और फिर बात करेंगे आज की होम रेमेडी की, जिसमें आपको बताने वाला हूँ कि किस प्रकार से आप अपने भोजन को विष बनाने से रोक सकते हैं। एक छोटा सा ब्रेक, अभी वापस आते हैं।